दतिया में लोकेंद्र क्लब टूटने को लेकर भाजपा और कांग्रेस के नेता आमने सामने दिखाई दे रहे हैं। बता दें कि गत रात्रि सेवड़ा विधायक घनश्याम सिंह जब लोकेंद्र क्लब टूटने के विरोध में जहां आम सभा कर रहे थे, तो वहीं भाजपा नेता एडवोकेट दीपक बेलपत्री राजतंत्र का हवाला देकर दतिया की जनता को गुमराह कर अपने स्वयं व अपने परिजन के हित में मगन रहते। वहीं पर सेवड़ा विधायक घनश्याम सिंह और दीपक बेलपत्री एडवोकेट दतिया शीर्षक लिखे हुए पर्ची आम सभा के विरोध में सभा स्थल पर बांटते दिखे। भाजपा और कांग्रेस नेताओं का जुबानी तथा पर्चा युद्ध आज भी जारी है, जहां पर एडवोकेट दीपक बेलपत्री लोकेंद्र क्लब को शासकीय संपत्ति बता रहे हैं और उनका कहना है कि लोकेंद्र क्लब शासकीय संपत्ति है और पहले से ही था। इसका वर्णन दतिया के पुराने खसरे में गोठान भूमि के नाम पर है और वहीं पर विधायक झूठ बोलने का काम कर रहे हैं। यहाँ पर शासकीय संपत्ति है, इसलिए तो प्रशासन के द्वारा इस पर से अतिक्रमण हटाया गया है। वहीं विधायक घनश्याम सिंह मध्य प्रदेश की भाजपा सरकार पर लोकेंद्र क्लब को लेकर खासे नाराज भी नजर आ रहे हैं तथा कई प्रकार के आरोप सरकार पर लगा रहे हैं।
जहाँ तक सवाल है, लोकेंद्र क्लब शासकीय भूमि पर बना हुआ क्लब है। इस क्लब को अवैधानिक रूप से चलाया जा रहा था। इस क्लब का कोई रिकॉर्ड नहीं है। जो भी रिकॉर्ड है वो मनगढ़ंत है। उस क्लब के घनश्याम सिंह अध्यक्ष कैसे बने, ये सब शोध का विषय है। वो मध्य प्रदेश शासन की भूमि होकर गौठान का नंबर है। इस प्रकार से घनश्याम सिंह जी जितनी भी शासकीय संपत्ति, सार्वजनिक संपत्तियां हैं, उनको हड़पने का प्रयास करते हैं। इसी प्रकार से वो इस गोविंद गो, गोविंद गौशाला और लोकेंद्र क्लब को भी हड़पने का प्रयास कर रहे थे। मेरे पास पर्याप्त साक्ष्य हैं जिससे हम यह सिद्ध कर सकते हैं कि घनश्याम सिंह जी आर्थिक अपराध में शामिल होने का प्रयास करते हैं और संपत्ति, शासकीय संपत्ति हड़पने का प्रयास करते हैं। किला चौक पर आम सभा हो रही थी, तो आम सभा के ही सामने हमने अपने पर्चे भी बांटे हैं। हमारा पर्चा में हमारे पर्चे में जो भी बातें उल्लिखित हैं वो पूर्णतः सत्य हैं। यदि किसी को गलत लगता हो तो मेरे खिलाफ जहां भी उचित कार्रवाई करना चाहें कर सकते हैं।
हाँ, करें शुरू। तो मैंने जैसा बताया <clears throat> कि ये क्लब का भवन था, पी डब्ल्यू डी के बुक्स पे नहीं था, तो सरकारी होने का सवाल ही नहीं है। नगर पालिका में लोकेंद्र क्लब के नाम दर्ज है और कलेक्टर तहसीलदार ने मनमानी की, चौबीस घंटे के भीतर उसको हटाने का कहा, वो भी नोटिस किसी को संबोधित नहीं, लोकेंद्र क्लब को संबोधित नोटिस चस्पा कर दिया, संबोधित भी नहीं, सीधे कि अतिक्रमण करके ये बनाया गया, इसको छब्बीस दो से पहले हटा दे वरना कार्रवाई की जाएगी। और नीचे पटवारी और गिरदावर को लिखा है कि इसको छब्बीस दो से पूर्व हटाकर अतिक्रमण और कोर्ट में रिपोर्ट करें छब्बीस दो को। इसकी तो भी हमने छब्बीस दो को सुबह एस डी एम के यहाँ अपील कर दी, स्टे का आवेदन भी दिया और तहसीलदार के यहाँ भी धारा बावन मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता में स्टे के लिए आवेदन दिया कि आप अपने आदेश को जब तक अपील पर सुनवाई न हो तब तक के लिए स्टे कर दें। लेकिन उनने नहीं माना, मनमानी थी क्योंकि ऊपर मंत्री जी का इशारा था, स्वाभाविक है। मंत्री जी का केवल उद्देश्य यह है कि कांग्रेस के लोगों को सबको डराएं, धमकाएं, जिससे कोई गतिविधियां में विरोध, प्रतिपक्ष की गतिविधियों में भाग न ले। वो कई बार कह चुके हैं मैं दतिया को कांग्रेस मुक्त करूंगा, जैसे नरेंद्र मोदी जी कह चुके हैं कि मैं भारत को कांग्रेस मुक्त करूंगा, इसी तरह नरोत्तम जी कई बार कह चुके हैं मैं दतिया को कांग्रेस मुक्त करूंगा। उनको सत्ता का दम है, घमंड है और उनके दिमाग सातवें आसमान पे है। वो समझते हैं कि कानून को अपने हाथ में लेकर कुछ भी करेंगे। मैंने स्पष्ट कर दिया है, मैंने इनकी चुनौती को स्वीकार किया है और आखिरी दम तक लड़ूंगा और ढाई तीन साल तक तो ये अभियान लगातार चलेगा। उनके सारे काले कारनामे हम उजागर करेंगे। उनका इरादा इस जमीन को सरकारी घोषित कराकर औने पौने दाम में सस्ते में लीज लेना या खरीदना और अपनी संपत्ति बनाना या अपने अनुयायियों के नाम नाम कराना, ये उनका उद्देश्य है। पुराना कलेक्ट्रेट भवन जो इतना मजबूत है, इतना उपयोगी है, उसको भी, उसमें तमाम सरकारी कार्यालय अभी भी लग रहे हैं और उसको उन्होंने लिखा पढ़ी करके कह दिया कि ये अनुपयोगी है, इसको भी नीलाम कर दिया जाए, सरकार पैसे बना ले वरना अतिक्रमण हो जाएगा। तो इनकी निगाह सरकारी संपत्तियों पर है, ये खुद हड़पना चाहते हैं। दतिया में रिंग रोड पर एक बड़ा मार्केट बनवाया जा रहा है जिसमें पीछे से इनकी पार्टनरशिप है, इनके लोग उसमें आगे हैं। तीन बीघा जमीन उनकी स्वामित्व की है, कहीं से ली है उनके अनुयायियों ने, और बाकी छह बीघा मंदिर की जमीन पर कब्जा कर लिया है। जो प्रबंधक कलेक्टर लिखा हुआ है, शासकीय मंदिर है, उस पर दुकानें बनना प्रारंभ हो गई है। तो मनमानी कर रहे हैं, लोकतंत्र को कुचलना चाहते हैं। मैंने उनका उनकी चुनौती स्वीकार की और हर स्तर पर उनका विरोध करूंगा। कानूनी लड़ाई तो लड़ूंगा ही, उसके साथ साथ राजनीतिक लड़ाई लड़ूंगा। हम धरना, प्रदर्शन, आंदोलन सब करेंगे और अगर ये दमन करेंगे तो जेल जाने को तैयार हूं मैं। एक बार नहीं, दो बार नहीं, दस बार जाऊंगा, लेकिन लड़ाई जारी रखूंगा। कांग्रेस के सारे कार्यकर्ताओं को साथ लेकर मजबूती से हम लड़ाई लड़ेंगे और इनको परास्त करेंगे, दतिया से इनको भगाएंगे, ये मेरा संकल्प है।
VOICE OF RIGHTS के लिए दतिया से राजेंद्र पटवा की रिपोर्ट।